ताज़ा खबरों के लिए हमारे आरआरसी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
बेमौसम हो रही बारिश ने सभी की मुश्किलें बढ़ा दी है। ग्रामीण इलाकों में जहां फसलों का नुकसान हो रहा है, वहीं सर्दी, खांसी और बुखार के मरीज बढ़ रहे हैं, जिसके कारण कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा भी बढ़ गया है, जिसने जिला प्रशासन की चिंता को और भी बढ़ा दिया है। नागपुर मौसम विभाग द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक अकोला जिले में बेमौसम की बारिश हो रही है। बिजली की जोरदार गड़गड़ाहट के साथ ही बेमौसम की बारिश हो रही है। दो दिन पहले जोरदार बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई थी, जिसके कारण ग्रामीण इलाकों में फसलों का भारी नुकसान हुआ है। अकोला जिले के अलावा अन्य जिलों में भी बेमौसम की बारिश ने कहर बरपाया है, जिसके कारण पहले ही भारी आर्थिक तंगी से जूझ रहे किसानों के सामने और अधिक संकट आ गया है। सोमवार की सुबह फिर से बिजली की जोरदार गड़गड़ाहट के साथ बेमौसम की बारिश हुई। पहले ही अकोला जिले में कोरोना वायरस का संक्रमण काफ़ी बढ़ गया है। रोजाना सैकड़ों की तादाद में पॉजिटिव मरीज निकल रहे हैं। उसमें भी बेमौसम की बारिश ने संकट को और अधिक गहरा कर दिया है। बेमौसम की बारिश के कारण सर्दी, खांसी और बुखार के मरीजों में बढ़ोतरी होंगी और यही सिम्टम्स कोरोना वायरस की भी है, जिसके कारण आने वाले दिनों में संक्रमित मरीजों की संख्या और अधिक बढ़ सकती है। इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। पहले ही अकोला जिले में कोरोना वायरस के संक्रमण ने हाहाकार मचा रखा है, उसमें भी बेमौसम की बारिश ने मुश्किलों को और अधिक बढ़ा दिया है। पिछले कुछ दिनों से सभी ओर वायरल फीवर चल रहा है, जिसमें प्रत्येक घर में सर्दी, खांसी, बुखार के मरीज पाए जा रहे हैं। कोरोना वायरस का इतना अधिक आतंक है कि डॉक्टर भी मरीज को दूर से ही जांच रहे हैं, जो जिला प्रशासन को और अधिक मुसीबत में डाल सकता है। बेमौसम की बारिश के कारण जहां ग्रामीण इलाकों में सभी प्रकार की फसलों का नुकसान हुआ है, वहीं दूसरी ओर वायरल फीवर बढ़ने के कारण नागरिकों में भी भय का वातावरण है, जिसे लेकर जिला प्रशासन भी चिंतित नजर आ रहा है।